जय हिंद दोस्तों, welcome to Shiv Shanti classes. Shiv Shanti classes में आप सभी बच्चों का स्वागत है। इस वीडियो में हम अध्याय छः रेखाएँ और कोण Lines And Angles का ये हमारा पार्ट नंबर 16 है। इसमें हम Exercise 6.2 का क्वेश्चन नंबर 2 कंप्लीट करेंगे। तो चलिए समझते हैं क्वेश्चन नंबर 2 में क्या दिया हुआ है और उसे सॉल्व करते हैं। ठीक, तो दोस्तों ये रहा हमारा क्वेश्चन नंबर 2 Exercise 6.2 का, जो कि हमारे बुक में दिया है पेज नंबर 125 पर। ठीक, तो समझते हैं क्वेश्चन नंबर 2 क्या कह रहा है। तो पढ़ते हैं लाइन टू लाइन। आकृति 6.29, आकृति जो दिया है 6.29, ये जो हमारे पास आकृति दिया है उसमें A B parallel to C D है, A B parallel to C D है और C D parallel to E F है, C D parallel to E F है, अर्थात ए बी सी डी के समांतर है और सी डी ई एफ के समांतर है। ठीक, और वाई जेड जो हमारा वाई और जेड है इन दोनों का रेशियो दिया है थ्री रेशियो सेवन। क्या दिया है? Three ratio seven. तो हमें क्या करना है, एक्स की वैल्यू क्या करना है, हमें ज्ञात करना है, अर्थात फाइंड करना है। ठीक, तो यहाँ तक आपको समझ में आ गया कि हमें पास दिया क्या क्या है और हमें निकालना क्या क्या है। ठीक, तो आप समझिए A B parallel to C D ये हमारे पास पहला पॉइंट दिया हुआ है और C D parallel to E F हमारे पास दूसरा पॉइंट दिया है। तो आप कह सकते हैं कि समीकरण 1 और समीकरण 2 के हिसाब से हम कह सकते हैं कि ए बी ई एफ के भी पैरेलल होगा, ए बी ई एफ के भी पैरेलल होगा according to theorem number 6। ठीक, कि जब दो लाइन आपस में पैरेलल हो तो ये वाला लाइन भी हमेशा पैरेलल होता है, समांतर होता है। अर्थात हम कह सकते हैं कि x बराबर क्या हो जाएगा, z, x बराबर क्या हो जाएगा, z। क्यों? अल्टरनेट इंटीरियर एंगल, एकांतः कोण, एकांतः कोण, एकांतः अंतः कोण के हिसाब से जो कि जेड से बना रहा है, ये दोनों, ये दोनों पैरेलल लाइन है तो उनके साथ क्या होगा, जेड से बना रहा है और जेड शेप के जो अंदर वाले कोण हैं अर्थात एक्स और जेड, ये दोनों क्या हो जाएँगे, बराबर हो जाएँगे। ठीक, उसके बाद क्या है हमारे पास वाई और जेड का क्या है, रेशियो दिया है। क्या दिया है, वाई रेशियो जेड क्या है हमारे पास, थ्री रेशियो सेवन है। तो हम थ्री रेशियो को हटाने के लिए हम कोई एक वेरिएबल ले लेते हैं, तो हमें थ्री एक्स मान लेते हैं इसे और सेवन वाई मान लेते हैं इसे। ठीक, तो आगे देखिए हमने क्या माना, वेरिएबल मान लिया किसी में, सॉरी हमने थ्री एक्स, एक्स जगह हमने क्या माना, के मान लेते हैं और यहाँ भी हम के मान लेते हैं, क्या कांस्टेंट टर्म कोई वेरिएबल मान लेते हैं ताकि हमारा जो रेशियो है वो हट जाए। अर्थात y की वैल्यू थ्री के, अर्थात y की वैल्यू क्या हो जाएगी थ्री के और z की वैल्यू क्या हो जाएगी सेवन के। ठीक, यहाँ तक समझ में आ गया। अब दिया है क्या, A B parallel to C D क्या हुआ है, दिया हुआ है। तो जब ये दोनों पैरेलल होते हैं तो x और y का वैल्यू क्या होता है, ये दोनों का सम क्या हो जाएगा, हो जाएगा 180 डिग्री। क्यों? क्योंकि जब कोई दो लाइन पैरेलल हो और कोई एक तिर्यक रेखा काटे तो उसके एक ही साइड के अंतः कोणों का योग क्या होगा, 180 डिग्री होता है। अर्थात interior angle on the same side क्या होता है, 180 डिग्री होता है। अर्थात x प्लस वाई बराबर क्या हो जाएगा, 180 डिग्री हो जाएगा। समझ में आएगा? यहाँ तक कोई डाउट नहीं होना चाहिए, ठीक। अथवा z प्लस वाई बराबर भी क्या हो जाएगा, 180, अर्थात z प्लस वाई बराबर क्या हो जाएगा, 180 हो जाएगा। क्यों? क्योंकि x बराबर क्या है, z है, तो x जगह में हम क्या रख सकते हैं, z रख सकते हैं। अर्थात z प्लस वाई बराबर क्या हो जाएगा, 180 डिग्री। और z क्या है, z सेवन के है और y क्या है, थ्री के है, तो इन दोनों का सम क्या हो जाएगा, सेवन के प्लस थ्री के बराबर 180 डिग्री और सात तीन दस के बराबर क्या हो जाएगा, 180 डिग्री। तो के बराबर हो जाएगा क्या, 18 डिग्री, ठीक। जब के का मान क्या हो जाएगा, 18 डिग्री आ गया, तो हमारे पास क्या है, x और z क्या है हमारे पास, बराबर है। x और z क्या है, बराबर है, तो वहां पे क्या हो जाएगा, z क्या है, z क्या है हमारे पास सेवन के, तो अठारह इंटू सात कितना हो जाएगा, एक सौ छब्बीस डिग्री हो जाएगा। तो हमारे पास x भी आ गया 126, अर्थात जो x का मान है वो भी 126 है और हमारे पास z का मान है वो भी 126 डिग्री है, क्योंकि हमारे पास x बराबर z हमने अभी अभी शो किया है, ठीक। यहाँ तक आपको समझ में आ गया। तो हमें क्या क्या करना था, x की वैल्यू ही तो निकालनी थी, तो हमने x की वैल्यू निकाल दी कितना, 126 डिग्री, ठीक। और y की वैल्यू हमारे पास आ जाएगी 126, क्या है 126, यहाँ पे हम x की जगह रख देंगे क्या, 126 डिग्री रख देंगे, तो 180 माइनस 126 हो जाएगा, तो क्या होगा, 10 में छः गए चार और पाँच, चौवन डिग्री, 54 डिग्री हो जाएगा क्या y की वैल्यू, ठीक। तो हमारे पास x की वैल्यू आ गई, y की वैल्यू आ गई और z की वैल्यू आ गई, तीनों की वैल्यू भी आ गई। और हमारा जो ये पैरेलल था, ये इसके पैरेलल था, तो इसके पैरेलल भी ये भी हमारा शो हो चुका है, ठीक। अर्थात हमारा क्वेश्चन नंबर टू जो है पूरी तरह से कंप्लीट हो चुका है। तो यहाँ पे x की वैल्यू क्या आई, 126 डिग्री, ठीक। तो यहाँ पे कंप्लीट होता है हमारा क्वेश्चन नंबर दो। अब मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में क्वेश्चन नंबर थ्री के साथ। तो इस चैनल पे बने रहने के लिए आप नीचे जो सब्सक्राइब बटन दिया हुआ है उस पर क्लिक कर दीजिए और उसके बाद ऑल पर क्लिक कर दीजिए, ताकि हमारा जो वीडियो हम अपलोड करें तो उसका नोटिफिकेशन आपको प्राप्त हो जाए और आपको पता चल जाए कि हमने वीडियो अपलोड कर दिया है, ठीक। और इस चैनल पे बने रहिए। इस चैनल पे हम पूरा सिलेबस आपका समय से कंप्लीट करवाएंगे और लास्ट में हम अच्छे से प्रैक्टिस भी करेंगे अकॉर्डिंग टू पेपर, जो पेपर में आएगा उस हिसाब से हम अच्छे से प्रैक्टिस भी करेंगे। ठीक, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।
न्यू स्टूडेंट चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, बेल आइकन पर ऑल पर क्लिक कर लीजिए ताकि सभी वीडियो के अपडेट आपको मिलते रहें।